नमस्कार बच्चों, आज हम आपको अध्याय सोलह मंत्र पढ़ाने जा रहे हैं। बच्चों, ये जो मंत्र है ये मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है। तो सबसे पहले हम मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं बच्चों। बच्चों, मुंशी प्रेमचंद जी को जो है कलम का सिपाही कहा जाता था और साथ ही उनको कथा सम्राट के नाम से भी जाना जाता था। इनका जो जन्म है वो 31 जुलाई सन 1880 को काशी से चार मील दूर लम्ही नामक गांव में हुआ था और इनका जन्म जो है एक कायस्थ परिवार में हुआ था। एक जाति होती है उसमें हुआ था। इनके बचपन का नाम धनपत राय था। देश प्रेम और सुधार के दीवाने इस लेखक ने अपने लेखन को बढ़ाने के लिए सरकारी नौकरी तक छोड़ दी और साथ ही इन्होंने Hindi कहानी को एक नई दिशा और दशा प्रदान की। दिशा और दशा यानी स्थिति। इनकी कहानियों में ग्राम्य जीवन यानी जो गांव का जीवन होता है उसकी मेन भूमिका होती है और साथ ही संस्कृति की भी विशिष्ट छाप मिलती है। इनकी कहानियों की सूची है वो लंबी है, वो तीन सौ से भी ज़्यादा है, यानी तीन सौ से भी ऊपर। मानसरोवर नामक जो है इनका एक प्रसिद्ध कहानी संग्रह है और गोदान जो है इनका प्रसिद्ध और अंतिम उपन्यास है। छप्पन वर्ष के जीवन काल में इस महान कथा सम्राट ने 8 अक्टूबर सन 1936 में अपना शरीर त्याग दिया, अर्थात मृत्यु को प्राप्त हुए। तो बच्चों, मंत्र इन्हीं के द्वारा लिखित है। तो ये इस कहानी में किस चीज़ का वर्णन है, किस पर आधारित है, आइए पढ़ते हैं। कथा सम्राट श्री प्रेमचंद द्वारा लिखित यह कहानी मान, मानवीय संवेदनाओं का इतना सजीव चित्रण करती है कि पाठकों का हृदय विचलित हुए बिना नहीं रहता। एक डॉक्टर की हृदयहीनता, यानी जो एक डॉक्टर है वह कितना हृदयहीन है, उस, जैसे कि उसके पास हृदय नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, और एक बूढ़े गरीब व्यक्ति का कर्तव्य पालन कैसे उन्हें कचोटता है, यह वर्णन मन को छू लेता है। तो देखिए, पढ़ते हैं बच्चों। संध्या का समय था। डॉक्टर चड्ढा गोल्फ खेलने के लिए तैयार हो रहे थे। मोटर कार सामने खड़ी थी कि दो कहार एक डोली लिए आते दिखाई दिए। कहार कौन होते हैं? जो डोली को लेकर कंधे पर रखकर आते हैं। डोली के पीछे बूढ़ा लाठी टेकता चला आ रहा था। डोली औषधालय के सामने आकर रुक गई और बूढ़े ने धीरे धीरे आकर द्वार पर पड़ी हुई चीख से झांका।
डॉक्टर के पास आया हुआ था एक बूढ़ा व्यक्ति तो वह धीरे धीरे चिक से झांक रहा था कि कहीं कोई उसे देखकर डांट ना दे। ऐसी साफ़ सुथरी ज़मीन पर पैर रखते हुए भय हो रहा था, डर लग रहा था कि कोई उसे गुड़क ना दे, गुड़क ना दे अर्थात उसे कोई डांट ना दे। डॉक्टर साहब को मेज के सामने खड़े देखकर भी कुछ कहने का साहस नहीं हुआ। डॉक्टर साहब ने चिक के अंदर से गरज कर कहा, कौन है? क्या चाहता है? बूढ़े ने हाथ जोड़कर कहा, हुजूर, बड़ा गरीब आदमी हूँ, मेरा लड़का कई दिन से। इतना ही कह पाया था बूढ़ा कि डॉक्टर ने बोला, कल सवेरे आओ, कल सवेरे, इस वक्त हम मरीजों को नहीं देखते। बूढ़ा व्यक्ति तो पहले ही डर रहा था कि पता नहीं डॉक्टर मेरे साथ जाएँगे, नहीं जाएँगे, क्योंकि वो एक तो वो गरीब था और दूसरे बड़े डॉक्टर के पास आते हुए उसे डर लग रहा था। <clears throat> बूढ़े ने कहा, दुहाई है सरकार की, लड़का मर जाएगा हुजूर, चार दिन से आँखें नहीं। इतना ही कह पाया डॉक्टर ने फिर बोला, कल सवेरे आओ, कल सवेरे, यह हमारे खेलने का समय है। अब देखिए कैसे जो है ये डॉक्टर अपनी हृदयहीनता के कारण किस प्रकार अपने उस, उसके लिए उसका खेलना ज़रूरी है, न कि किसी की जान बचाना ज़रूरी। बूढ़े ने पगड़ी उतारकर चौखट पर रख दी और रोकर बोला, हुजूर, एक निगाह देख लें, बस एक निगाह, लड़का हाथ से चला जाएगा हुजूर। सात लड़कों में यही एक बच रहा है हुजूर, हम दोनों आदमी रो रो कर मर जाएँगे सरकार। आपकी बढ़ती होए दीन बंधु, यानी आपकी तरक्की हो, बढ़ती का मतलब आपकी तरक्की हो दीन बंधु। मगर डॉक्टर साहब ने उसकी ओर मुँह फेर कर देखा तक नहीं। मोटर पर बैठकर बोले, कल सवेरे आना। मोटर चली गई। बूढ़ा कई मिनट तक मूर्ति की भांति निश्चल खड़ा रहा। निश्चल, बिल्कुल भी हिला डुला नहीं और ऐसी ही मूर्ति की भांति मूर्ति बनकर खड़ा रहा। संसार में ऐसे मनुष्य भी होते हैं जो अपने आमोद प्रमोद यानी अपनी खुशी के आगे किसी की जान की परवाह भी नहीं करते। शायद उसे अब भी विश्वास नहीं हो रहा था, बूढ़े को अब तक भी विश्वास नहीं हो रहा था कि डॉक्टर मना कर कर चला गया है। सभ्य संसार इतना निर्मम, इतना कठोर है, इसका मर्मभेदी अनुभव अब तक न हुआ था। उसे इस चीज़ का अनुभव आज तक नहीं हुआ था कि यह संसार इतना निर्दयी भी हो सकता है कि अपने खेल कूद के सामने किसी की जान की परवाह भी न करे। जब तक बूढ़े को मोटर दिखाई दी, वह टकटकी लगाए उस ओर ताकता रहा। शायद उसे अब भी डॉक्टर साहब के लौट आने की आशा थी। फिर उसने कहारों से डोली उठाने को कहा। डोली जिधर से आई थी उधर ही चली गई। चारों ओर से निराश होकर वह चड्ढा के पास आया था। इनकी बड़ी तारीफ सुनी थी, यानी उसने बहुत डॉक्टर्स के पास गया लेकिन हर जगह से निराश हुआ। तो उसी के बाद वह डॉक्टर चड्ढा के पास आया था, क्योंकि उसके बारे में उन्होंने सुना था कि वो एक बहुत अच्छे डॉक्टर हैं और मरीज को ठीक कर देते हैं। <clears throat> किस्मत ठोक ली। इतनी बड़ी तारीफ सुनी थी, यहाँ से निराश होकर फिर वह किसी दूसरे डॉक्टर के पास नहीं गया। किस्मत ठोक ली। उसी रात को उसका हंसता खेलता सात साल का बालक अपनी बाल लीला समाप्त करके इस संसार से सिधार गया। बूढ़े माँ बाप के जीवन का यही एक आधार था, इसका मुंह देखकर ही जीते थे। इस दीपक के बुझते ही जीवन की अंधेरी रात भाएं भाएं करने लगी। बुढ़ापे की विशाल ममता टूटे हुए हृदय से निकलकर उस अंधकार में आर्त स्वर से रोने लगी, यानी दुख दुखी स्वर से रोने लगी। आर्त स्वर, दुखी स्वर। कई साल गुजर गए। डॉक्टर चड्ढा ने खूब यश और धन कमाया। उनके केवल दो बच्चे हुए, एक लड़का और एक लड़की। लड़की का तो विवाह हो चुका था, लड़का कॉलेज में पढ़ता था, वही माता पिता के जीवन का आधार था। शील और विनय का पुतला, बड़ा ही रसिक, बड़ा ही उदार, विद्यालय का गौरव, युवक समाज की शोभा। मुखमंडल से तेज की छटा सी निकलती थी। आज उसी की बीसवीं साल सालगिरह थी। संध्या का समय था बच्चों। शहर के रईस एक तरफ, कॉलेज के छात्र दूसरी तरफ बैठे भोजन कर रहे थे। इस समय वह एक रेशमी कमीज पहने नंगे सिर नंगे पांव इधर से उधर मित्रों की आवभगत में लगा हुआ था। कोई पुकारता कैलाश जरा इधर आना, कोई उधर से बुलाता कैलाश क्या उधर ही रहोगे। सभी उसे छेड़ते थे, चूहले करते थे, यानी हंसी ठिठोली, चूहले यानी हंसी ठिठोली करते थे। बेचारे को जरा दम भरने जरा दम मारने की भी, का भी अवकाश न मिलता था। सहसा एक रमणी ने उसके पास आकर कहा, क्यों कैलाश, तुम्हारा सांप कहाँ है, जरा मुझे दिखा दो। कैलाश ने उससे हाथ मिलाकर कहा, मृणालिनी इस वक्त क्षमा करो, कल दिखा दूंगा। मृणालिनी ने आग्रह किया, जी नहीं, तुम्हें दिखाना पड़ेगा, मैं आज नहीं मानने की, तुम रोज कल कल करते हो। <clears throat> Mrinalini और कैलाश दोनों सहपाठी थे और एक दूसरे के प्रेम में पगे हुए थे। कैलाश को सांपों के पालने, खिलाने और नाचने का शौक था। तरह तरह के सांप पाल रखे थे। उनके स्वभाव और चरित्र की परीक्षा करता रहता था। यह विद्या उसने एक बूढ़े सपेरे से सीखी थी। सांपों की जड़ी बूटियों सांपों की जड़ी बूटियाँ जमा करने का उसे मर्ज था। इतना पता भर मिल जाए कि किसी व्यक्ति के पास कोई अच्छी जड़ी है, फिर उसे चैन न आता था, उसे लेकर ही छोड़ता था। यही व्यसन था, इस पर हजारों रुपए फूंक चुका था। मृणालिनी कई बार आ चुकी थी, पर कभी सांपों को देखने के लिए इतनी उत्सुक न हुई थी। कह नहीं सकते आज उसकी उत्सुकता सचमुच जाग गई थी या वह कैलाश पर अपने अधिकार का प्रदर्शन करना चाहती थी, पर उसका आग्रह बेमौका था। कैलाश ने कहा, नहीं, कल जरूर दिखा दूंगा, इस वक्त अच्छी तरह दिखा भी न सकूंगा, कमरे में तिल रखने के लिए भी जगह नहीं है, अर्थात कमरा जो है भरा पड़ा है। <clears throat> एक महाशय ने छेड़कर कहा, दिखा क्यों नहीं देते, जरा सी बात के लिए इतना टाल मटोल कर रहे हो। दूसरे महाशय ने कहा, मिस गोविंद इतनी सीधी और भोली हैं, दूसरी सुंदरी होती तो इस बात पर बिगड़ खड़ी होती। तीसरे साहब ने मजाक उड़ाया, अजीब बोलना छोड़ देती। मृणाल ने देखा कि ये सोहदे उसे रंग पर चढ़ा रहे हैं तो बोली, आप लोग मेरी वकालत न करें, मैं खुद अपनी वकालत कर लूँगी। मैं इस वक्त सांपों का तमाशा नहीं देखना चाहती, चलो छुट्टी हुई। इस पर मित्रों ने ठहाका लगाया। एक बोले, देखना तो आप सब कुछ चाहें, पर कोई दिखाए भी तो। कैलाश को मृणालिनी की झेपी हुई सूरत देखकर मालूम हुआ कि इस वक्त उसका इनकार वास्तव में उसे बुरा लगा है। ज्यों ही प्रतिभोज समाप्त हुआ और गाना शुरू हुआ, उसने मृणालिनी और अन्य मित्रों को सांप के दरबे के सामने ले जाकर महुर बजाना शुरू किया। फिर एक एक खाना खोलकर एक एक सांप को निकालने लगा। वाह, क्या कमाल है! ऐसा जान पड़ता है कि वे की, कीड़े उसकी एक एक बात, उसके मन का एक एक भाव समझते हैं। किसी को उठा लिया, किसी को किसी को उठा लिया, किसी आ, किसी को गर, गर्दन में डाल लिया, किसी को हाथ में लपेट लिया। मृणालिनी बार बार मना करती कि उन्हें गर्दन में न डालो, दूर से ही दिखा दो, बस जरा नचा दो। कैलाश की गर्दन में सांपों को लिपटते देख उसकी जान निकल जाती थी। पछता रही थी कि मैंने व्यर्थ ही इनसे सांप दिखाने को कहा, मगर कैलाश न सुनता था। प्रेमिका के सम्मुख अपने सर्प कला प्रदर्शन का ऐसा अवसर पाकर वह कब चूकता। एक मित्र ने टीका की, दांत तोड़ डाले होंगे। <clears throat> कैलाश हंसकर बोला, दांत तोड़ डालना मदारियों का काम है। किसी के दांत नहीं तोड़े गए हैं, कहिए तो दिखा दूँ। कहकर उसने एक काले सांप को पकड़ लिया और बोला, मेरे पास इससे बड़ा और जहरीला सांप दूसरा नहीं है। अगर किसी को काट ले तो आदमी आनन फानन में मर जाए, लहर भी न आए। इसके कांटे का कोई मंत्र नहीं है। इसके दांत दिखा दूं? मृणाल ने उसका हाथ पकड़ लिया, पकड़कर कहा, नहीं नहीं कैलाश, ईश्वर के लिए उसे छोड़ दो, तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ। इसके बाद वह महफिल से चली गई। एक दूसरे मित्र बोले, मुझे तो विश्वास नहीं आता, लेकिन तुम कहते हो तो मान लूंगा। कैलाश ने सांप की गर्दन पकड़कर कहा, नहीं साहब, आप आंखों से देखकर मानिए। दांत तोड़कर वश में किया तो क्या किया। सांप बड़ा समझदार होता है, मगर उसे विश्वास हो जाए कि यह कि इस आदमी से मुझे कोई हानि न पहुंचेगी तो वह उसे हरगिज न काटेगा। उसने सांप की गर्दन पकड़कर जोर से दबाई, इतनी जोर से दबाई कि उसका मुंह लाल हो गया। देह की सारी नसें तन गई। सांप ने अब तक उसके हाथों ऐसा व्यवहार न देखा था। उसकी समझ में न आता था कि यह मुझसे क्या चाहते हैं। उसे शायद भ्रम हुआ कि यह मुझे मार डालना चाहते हैं, अतएव वह आत्मरक्षा के लिए तैयार हो गया। कैलाश ने उसकी गर्दन खूब दबाकर मुंह खोल दिया और उसके जहरीले दांत दिखाते हुए बोला, जिन सज्जनों को शक हो आकर देख लें। आया विश्वास या अब भी कुछ शक है? मित्रों ने आकर उसके दांत देखे और चकित रह गए। प्रत्यक्ष प्रमाण के सामने संदेह का स्थान कहाँ? मित्रों का शंका निवारण करके कैलाश ने सांप की गर्दन ढीली कर दी और उसे जमीन पर रखना चाहा, पर वह काला गेहुअन क्रोध से पागल हो रहा था। गर्दन नरम पड़ते ही उसने सिर उठाकर कैलाश को जोर से उंगली दबा ली और अपने कमरे की तरफ दौड़ा। वहां मेज की दराज में एक जड़ी रखी हुई थी, जिसे पीसकर लगा देने से घातक विष भी रफू हो गया हो जाता था। मित्रों ने में हलचल बढ़ गई। बाहर महफिल में भी खबर हुई। डॉक्टर साहब घबराकर दौड़े। फौरन उंगली महफिल में भी खबर हुई। डॉक्टर साहब घबराकर दौड़े। फौरन उंगली की <clears throat> जड़ कसकर बांध दी गई और जड़ी पीसने के लिए दी गई। डॉक्टर साहब जड़ी के कायल न थे। वह उंगली का डसा भाग नस्तर से काट देना चाहते थे, मगर कैलाश को जड़ी पर पूर्ण विश्वास था।
मृणालिनी पियानो पर बैठी हुई थी। यह खबर सुनते ही दौड़ी और कैलाश की उंगली से टपकते हुए खून को रुमाल से पोंछने लगी। जड़ी पीसी जाने लगी, पर उसी एक मिनट में कैलाश की आंखें झपकने लगी, होठों पर नीलापट दौड़ने लगा। इतने में जड़ी पीसकर आ गई। मृणालिनी ने उसकी उंगली पर लेप किया। एक मिनट और बीता, कैलाश की आंखें बंद हो गई। वह लेट गया और हाथ से पंखा झेलने का इशारा किया। माँ ने दौड़कर उसका सिर गोद में रख लिया और बिजली का टेबल फैन लगा दिया। <clears throat> डॉक्टर साहब ने झुककर पूछा, कैलाश कैसी तबीयत है? कैलाश ने धीरे से हाथ उठा दिया, मगर कुछ बोल न सका। मृणालिनी ने करुण स्वर में कहा, क्या जड़ी कुछ असर न करेगी? डॉक्टर साहब ने सिर पकड़कर कहा, क्या बताऊं, मैं इसकी बातों में आ गया, अब तो नश्तर से भी कुछ फायदा न होगा। कैलाश की दशा प्रतिक्षण बिगड़ती जाती थी, यहाँ तक कि उसकी आंखें पथरा गई, हाथ पांव ठंडे हो गए, मुख की कांति मलिन पड़ गई, नाड़ी की का कहीं पता नहीं, मौत के सारे लक्षण दिखाई देने लगे। घर में कोहराम मच गया। मृणाली एक ओर सिर पीटने लगी, माँ अलग पछाड़े खाने लगी। डॉक्टर चड्ढा को मित्रों ने पकड़ लिया, नहीं तो वह नश्तर अपनी गर्दन पे मार दे लेते। एक महाशय बोले, कोई मंत्र झाड़ने वाला मिले तो संभव है अभी भी जान बच जाए। डॉक्टर चड्ढा बोले, मेरी अक्ल पर पत्थर पड़ गया था कि इसकी बातों में आ गया, नश्तर लगा देता तो यह नौबत क्यों आती। बार बार समझाता रहा कि बेटा सांप न पालो, मगर कौन सुनता था। बुलाइए किसी झाड़ फूंक करने वाले को ही बुलाइए, मेरा सब कुछ ले ले, मैं अपनी सारी जायदाद उसके पैरों पर रख दूंगा, लंगोटी बांधकर घर से निकल जाऊंगा, मगर मेरा कैलाश, मेरा प्यारा कैलाश उठ बैठे। ईश्वर के लिए किसी को बुलाइए। एक महाशय का किसी झाड़ने वाले से परिचय था, वह दौड़कर उसे बुला लाए, मगर कैलाश की सूरत देखकर उसे मंत्र चलाने की हिम्मत न पड़ी। बोला, अब क्या हो सकता है सरकार, जो कुछ होना था हो चुका। अरे मूर्ख, यह क्यों कहता है कि जो कुछ न होना था हो चुका? जहां हास्य की ध्वनि थी वहां अब करुण क्रंदन और अश्रु प्रवाह, यानी रोना पीटना और आंसू बहने लगे। शहर से कई मील दूर एक छोटे से घर में एक बूढ़ा और बुढ़िया अंगीठी के सामने बैठे जाड़े की रात काट रहे थे। इतने में एक आदमी ने द्वार पर आवाज दी, भगत भगत क्या सो गए, जरा किवाड़ खोलो। भगत ने उठकर किवाड़ खोल दिए। एक आदमी ने अंदर आकर कहा, कुछ सुना डॉक्टर चड्ढा बाबू के लड़के को सांप ने काट लिया। भगत ने चौंक कर कहा, चड्ढा बाबू के लड़के को? वही चड्ढा बाबू है ना जो छावनी के बंगले में रहते हैं? हाँ हाँ वही। शहर में हल्ला मचा।
हुआ है। जाते हो तो जाओ, आदमी बन जाओ। बूढ़े ने कठोर भाव से सिर हिलाकर कहा, मैं नहीं जाता, मेरी बला जाए। वही चड्ढा है, खूब जानता हूँ। भैया को लेकर उन्हीं के पास गया था, खेलने जा रहे थे, पैरों पर गिर पड़ा था। एक नज़र देख लीजिए, मगर सीधे मुंह बात नहीं की। भगवान बैठे सुन रहे थे, अब जान पड़ेगा कि बेटे का गम कैसा होता है। कई लड़के हैं। नहीं जी, सुना है यही तो एक लड़का है, सबने जवाब दे दिया। भगवान बड़ा कारसाज है। उस बखत मेरी आंखों में आंसू निकल पड़े थे, अब उन्हें तनिक भी दया न आई थी। मैं तो उनके द्वार पर होता तो भी बात न पूछता। तो न जाओगे? हमने तो सुना था सो कह दिया। अच्छा किया, अच्छा किया, कलेजा ठंडा हो गया, आंखें ठंडी हो गई, लड़का भी ठंडा हो गया होगा। तुम जाओ, आज चैन की नींद सोऊंगा। बुढ़िया से जरा तंबाकू ला दे, एक चिलम और पीऊंगा। अब मालूम होगा लाला को, सारी साहिबी निकल जाएगी, हमारा क्या बिगड़ा। लड़के के मर जाने से कुछ राज तो नहीं चला गया। जहाँ छह बच्चे गए थे वहाँ एक और चला गया। तुम्हारा तो राज सोना हो जाएगा। उसी के वास्ते सबका गला दबा दबा कर जोड़ा था न। एक बार देखने जाऊंगा, पर कुछ दिन बाद मिजाज का हाल पूछूंगा। आदमी चला गया। भगत ने किवाड़ बंद कर लिए, तब चिलम पर तमाकू रखकर पीने लगा। बुढ़िया ने कहा, इतनी रात गए जाड़े पाले में कौन जाएगा? अरे दोपहरी होती तो मैं न जाता, सवारी दरवाजे पर लेने आती तो भी मैं न जाता। भूल नहीं गया हूँ, पन्ना की सूरत आज भी आंखों में फिर रही है। इस निर्दयी ने उसे एक नज़र देखा तक नहीं। क्या मैं जानता न था कि वह न बचेगा? खूब जानता था, चड्ढा भगवान नहीं थे। यह देखिए क्या कह रहा है कि मैं जानता था कि मेरा बेटा नहीं बचेगा और मुझे ये भी पता था कि चड्ढा कोई भगवान नहीं है, लेकिन फिर भी इंसान जब तक उसका मन नहीं मानता तब तक कोशिश करता है और उसी कोशिश की वजह से वह बूढ़ा व्यक्ति चड्ढा के पास गया था कि शायद एक आशा होती है। मैंने आपको पहले समझाया बच्चों की अगर आशा ना हो मनुष्य के जीवन में तो जीवन बड़ा ही दुर्लभ हो जाए।
तो उसको एक की शायद चड्ढा कुछ कर दे, लेकिन चड्ढा कोई भगवान नहीं था, लेकिन फिर भी एक निगाह देख लेने से अमृत बरस जाता। नहीं खाली मन की दौड़ थी, जरा तसल्ली हो जाती, बस इसलिए उनके पास दौड़ा गया था। अब किसी दिन जाऊँगा और कहूँगा, क्यों साहब, कहिए क्या रंग है। भगत के लिए जीवन में यह पहला अवसर था कि ऐसा समाचार पाकर वह बैठा रह गया हो। अस्सी वर्ष के जीवन में कभी न हुआ था कि सांप की खबर पाकर वह दौड़ा न गया हो। सैकड़ों निराशों को उसके मंत्र ने जीवनदान दिया था, पर वह आज घर से कदम नहीं निकाल सका। यह खबर सुनकर सोने जा रहा है। बूढ़े ने कुप्पी बुझाई। कुप्पी वो होती है बच्चों, बहुत समय पहले जब लाइट नहीं होती थी तो मिट्टी तेल की एक शीशी में मिट्टी तेल डालकर एक कपड़े की बत्ती बनाकर जल, जलाते थे, उसको कुप्पी बोलते थे, ठीक है। कुप्पी बुझाई और कुछ देर खड़ा रहा, फिर बैठ गया। अंत में लेट गया, पर यह खबर उसके हृदय पर बोझ की भांति रखी हुई थी। उसे मालूम हो रहा था कि उसकी कोई चीज़ खो गई है, जैसे सारे कपड़े गीले हो गए हैं या पैरों में कीचड़ लगा हुआ है, जैसे उसके मन में कोई बैठा हुआ उसे घर से निकलने के लिए कुरेद रहा है। मतलब ये कि उसका मन दयनीय था, तो उसका मन बार बार यही कर रहा था कि मैं डॉक्टर के घर जाऊं और उसके बेटे को बचा लूं, क्योंकि उसके पास वो मंत्र थे जिससे वो उसकी जान बचा सकता था। भले ही डॉक्टर ने उसके बेटे की जान नहीं बचाई, उसकी मदद नहीं की, क्योंकि वो हृदयहीन व्यक्ति था, लेकिन ये एक अच्छा व्यक्ति था, तो अच्छे व्यक्ति का हृदय जो होता है बार बार उसको उत्साहित करता है कि वो बुरा काम न करे, अच्छा काम करे। तो उसे भी उसका हृदय यही उत्साहित कर रहा था कि उसे जाना चाहिए। बुढ़िया जरा देर में खर्राटे लेने लगी। बूढ़े बातें करते करते सोते हैं। बूढ़े जो है वो बातें करते करते सो जाते हैं। बुजुर्ग जो होते हैं उन्हें जैसे ही वो बातें करते हैं और बातें करते करते ही वो सो जाते हैं। अक्सर आप लोगों ने भी देखा होगा। और जरा सा खर्राटा होते ही जागते हैं और जाग भी जल्दी जाते हैं, यानी उन्हें नींद जो नींद बहुत कम हो जाती है उनकी, वो बहुत जल्दी बातें करते करते उनकी आंखें लग जाती हैं, सो जाते हैं और थोड़ी सी आहट में ही उनकी आंखें खुल जाती हैं। अब भगत उठा, अपनी लकड़ी उठा ली और धीरे से किवाड़ खोले। बुढ़िया ने पूछा, कहाँ जाते हो? देखा, थोड़ी सी आवाज़ में ही बुढ़िया जाग गई। कहीं नहीं, देखता हूँ कितनी रात है, अभी बहुत रात है, सो जाओ। नींद नहीं आती। नींद काहे को आएगी, मन तो चड्ढा के घर पर लगा हुआ है।
चड्ढा ने मेरे साथ कौन सी नेकी कर दी जो वहाँ जाऊँ? वह आकर पैरों पड़े तो भी नहीं जाऊँ। उठे तो तुम इस इरादे से ही थे। नहीं री, ऐसा पागल नहीं हूँ कि जो मुझे कांटे बोए उसके लिए फूल बोता फिरूं। बुढ़िया फिर सो गई। बूढ़े ने फिर किवाड़ खोले, इतने धीरे से कि बुढ़िया को खबर नहीं हुई। बाहर निकल आया। उस वक्त गांव का चौकीदार गश्त लगा रहा था। गश्त मतलब चक्कर लगा रहा था इधर उधर। बोला, कैसे उठे भगत, आज तो बड़ी सर्दी है, कहीं जा रहे हो क्या? भगत ने कहा, नहीं जी, जाऊंगा कहाँ, देखता हूँ अभी कितनी रात है। भला के बजे होंगे? चौकीदार बोला, एक बजा होगा और क्या। अभी थाने से आ रहा था तो डॉक्टर चड्ढा के बंगले पर भीड़ लगी हुई थी। उनके लड़के का हाल तो तुमने सुना होगा, कीड़े ने छू लिया है। चाहे मर भी गया हो, तुम चले जाओ तो शायद बच जाए। सुना है दस हजार देने को तैयार है। भगत, मैं तो न जाऊं, चाहे एक दस लाख भी दे, चाहे वह दस लाख भी दे। मैं ना जाऊं चाहे वह दस लाख भी दे। मुझे दस हजार या दस लाख लेकर क्या करना है, कल मर जाऊंगा, फिर कौन भोगने वाला बैठा हुआ है। चौकीदार चला गया। भगत ने आगे पैर बढ़ाया। जैसे नशे में आदमी की देह अपने काबू में नहीं रहती, पैर रखता कहीं है, पड़ता कहीं है, कहता कुछ है, जुबान से निकलता कुछ है, वही हाल इस समय भगत का था। मन में प्रतिकार था, बदला, पर कर्म मन के अधीन था। यानी मन ये कह रहा था कि उसे अपना कर्म करना चाहिए जो वो कर सकता था। चौकीदार <clears throat> सॉरी भगत लाठी खटखट करता लपका चला जाता है। चेतना रोकती थी पर उपचेतना ठेलती थी। सेवक स्वामी पर हावी था। आधी रात आधी राह निकल जाने के बाद सहसा भगत रुक गया। हिंसा ने क्रिया पर विजय पाई। मैं यूं ही इतनी दूर चला आया, इस जाड़े पाले में मरने की मुझे क्या पड़ी थी। आराम से सोया क्यों नहीं, नींद न आती न सही, दो चार भजन ही गाता, व्यर्थ इतनी दूर दौड़ा आया। ऐसे ऐसे भाव उनके मन में आ रहे थे। चड्ढा का लड़का रहे या मरे मेरी बला से, मेरे साथ इन्होंने कौन सा अच्छा सलूक किया था कि मैं उनके लिए मरूं। दुनिया में हजारों मरते हैं, हजारों जीते हैं, मुझे किसी के मरने जीने से क्या मतलब। मगर उपचेतना ने अब एक दूसरा रूप धारण किया जो हिंसा से बहुत कुछ मिलता जुलता था। वह झाड़ फूंक करने नहीं जा रहा है, वह देखेगा कि लोग क्या कर रहे हैं। डॉक्टर साहब का रोना पीटना देखेगा कि किस तरह पछाड़े खाते हैं।
वह देखेगा कि बड़े लोग भी छोटों की ही भांति रोते हैं या सब्र भी कर जाते हैं। वे लोग जो विद्वान होते हैं सब्र कर जाते होंगे। हिंसा भाव को यो धीरज देता हुआ वह फिर आगे बढ़ा। इतने में दो आदमी आते दिखाई दिए। दोनों बातें कर रहे, करते चले जा रहे थे। चड्ढा बाबू का घर उजड़ गया। वही तो एक लड़का था। भगत के कान में यह आवाज़ पड़ी। उसकी चाल और भी तेज हो गई। इस तरह कोई दस मिनट चला होगा कि डॉक्टर साहब का बंगला नजर आया। सन्नाटा छाया हुआ था। रोने पीटने की आवाज़ें भी नहीं न आती थी। भगत का कलेजा धक धक करने लगा। कहीं मुझे दे बहुत देर तो नहीं हो गई। देखा, उसके मन में फिर भी यह था कि कहीं मुझे देर तो नहीं हो गई, कहीं वो बच्चा मर ना जाए, कि कहीं मुझे देर तो नहीं हो गई। वह दौड़ने लगा। उसकी उम्र में वह इतना तेज कभी न दौड़ा था। बस यही मालूम होता था मानो उसके पीछे मौत दौड़ी आ रही हो। दो बज गए थे। मेहमान विदा हो गए। रोने वालों में केवल आकाश के तारे रह गए थे और सभी रो रो कर थक गए थे। बड़ी उत्सुकता के साथ लोग रह रहकर आकाश की ओर देखते थे कि किसी तरह सुबह हो और लाश गंगा की गोद में दे दी जाए। सहसा भगत ने द्वार पर पहुंचकर आवाज़ दी, डॉक्टर साहब, समझे कोई मरीज आया होगा। किसी और दिन उन्होंने उस आदमी को दुत्कार कर दुत्कार दिया होगा, मगर आज बाहर निकल आए। देखा एक बूढ़ा आदमी खड़ा है, कमर झुकी हुई, पोपला मुंह भौएं तक सफ़ेद हो गई थी। लकड़ी के सहारे कांप रहा था। बड़ी न, नम्रता से बोले, क्या है भाई, आज तो हमारे ऊपर ऐसी मुसीबत पड़ गई कि कुछ कहते ही नहीं बनता। फिर कभी आना इधर। एक महीने तक शायद मैं किसी मरीज को न देख सकूंगा। भगत ने कहा, सुन चुका हूँ बाबूजी, तभी आया हूँ। भैया कहाँ है, जरा मुझे दिखा दीजिए। भगवान बड़ा कारसाज है, मुर्दे को जिंदा को जिला सकता है। उसने कहा कि भगवान बड़ा ही दयालु है, चमत्कारी है कि वह मुर्दे को भी जिंदा कर सकता है। कौन जाने अब भी उसे दया आ जाए। चड्ढा ने व्यथित स्वर से कहा, दुखी स्वर से कहा, चलो देख लो, मगर तीन चार घंटे हो गए। जो कुछ होना था हो चुका। बहुतेरे झाड़ने फूकने वाले देखकर चले गए। बहुतेरे बहुत सारे। डॉक्टर साहब भगत को अंदर ले आए। उसने लाश को एक मिनट तक देखा, तब मुस्कुराकर बोला, अभी कुछ नहीं बिगड़ा बाबूजी। अगर नारायण चाहेंगे तो आधे घंटे में भैया उठ बैठेंगे। आप नाहक दिल छोटा ना करें, जरा कहारों से कहिए पानी तो भरें।
कहारों ने पानी भर भर कर कैलाश को नहलाना शुरू किया। पाइप बंद हो गया था। कहारों की संख्या अधिक न थी, इसलिए मेहमानों के अहाते के बाहर कुएँ से पानी भर भर कर कहारों को दिया और मृणालिनी कलसा लिए पानी ला रही थी। बूढ़ा भगत खड़ा मुस्कुरा मुस्कुरा कर मंत्र फूंक रहा था, मानो विजय उसके सामने खड़ी है। यानी उसे अपने आप पर विश्वास था, इसलिए वो मुस्कुराकर मंत्र फूंक रहा था। उसे विश्वास था कि यह ठीक हो जाएगा। जब तक मंत्र समाप्त हो जाता तब वह एक जड़ी कैलाश को सुंघा देता। इस तरह न जाने कितने घड़े कैलाश के सिर पर डाले गए और न जाने कितनी बार भगत ने मंत्र फूंका। आखिर जब उषा ने अपनी लाल लाल आंखें खोली तो कैलाश, उषा से मतलब रात्रि से, जब लाल लाल आंखें यानी थोड़ी भोर हो जाती है, तो कैलाश की भी लाल लाल आंखें खुल गई। एक क्षण में उसने अंगड़ाई ली और पानी पानी को पानी पीने को मांगा। मृणालिनी कैलाश के सामने आंखों में आंसू भरे पूछने लगी, अब कैसी तबीयत है? एक क्षण में चारों तरफ खबर फैल गई। मित्रगण मुबारकबाद देने लगे देने आने लगे। डॉक्टर साहब बड़े श्रद्धा भाव से हर एक के सामने भगत का यश गाते फिरते थे। सभी लोग भगत के दर्शनों के लिए उत्सुक हो उठे, मगर अंदर जाकर देखा तो भगत का कहीं पता न था। यानी वो अपना काम करके चुपचाप वहां से चला गया था। यहाँ तो भगत की चारों ओर तलाश होने लगी और भगत लपका हुआ घर चला जा रहा था कि बुढ़िया के उठने से पहले पहुंच जाऊं। जब मेहमान लोग चले गए तो डॉक्टर साहब ने नारायणी से कहा, बूढ़ा न जाने कहाँ चला गया। एक जब मेहमान लोग चले गए तो डॉक्टर साहब ने नारायणी से कहा कि बूढ़ा न जाने कहाँ चला गया। एक चिलम तमाकू का भी रवादार न हुआ, यानी एक चिलम तमाकू भी नहीं पी। नारायणी, मैंने तो सोचा था कि इसे कोई बड़ी रकम दूंगी। चड्ढा, रात को मैंने नहीं पहचाना, पर जरा साफ हो जाने पर पहचान गया। एक बार यह एक मरीज को लेकर आया था। मुझे अब याद आता है कि मैं खेलने जा रहा था और मरीज को देखने से इनकार कर दिया था। आज उस दिन की बात याद करके मुझे जितनी ग्लानि हो रही है उसे प्रकट नहीं कर सकता। यानी उसे अपने आप ही अप, सर अपने आप पर शर्म आ रही थी कि मैंने ऐसा क्यों किया था।
ग्लानि हो रही है, उसे प्रकट नहीं कर सकता। मैं उसे खोज निकालूँगा और पैरों पर गिरकर अपना अपराध क्षमा कराऊँगा। वह कुछ लोग कुछ लेगा नहीं, यह जानता हूँ। उसका जन्म यश की वर्षा करने के लिए हुआ है। उसकी सज्जनता ने मुझे ऐसा आदर्श दिखा दिया है जो अब से जीवन पर्यंत मेरे सामने रहेगा। तो देखा बच्चों आपने कि कैसे एक हृदयहीन डॉक्टर ने एक बुज़ुर्ग के बेटे को नहीं देखा, लेकिन उस बुज़ुर्ग व्यक्ति ने जब इस बारे में सुना कि उसको सांप ने डस लिया है उस डॉक्टर के बेटे को, उसी डॉक्टर चड्ढा के बेटे को जिसने उस बुज़ुर्ग व्यक्ति के बेटे को एक नज़र देखा तक नहीं था, लेकिन उसका हृदय अच्छा था, उसका मन साफ था, तो उसको अब उसे अपना कर्म करना पड़ा। वो अपने कर्म से नहीं हट सका। क्यों? क्योंकि वो एक सज्जन व्यक्ति था। तो उसने अपना कर्म किया, जबकि उसके साथ डॉक्टर चड्ढा ने कोई अच्छा काम कर्म नहीं किया था, कोई अच्छा व्यवहार नहीं किया था, लेकिन उसने फिर भी अपना कर्म किया। तो आपको इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है बच्चों कि किसी का व्यवहार कैसा भी हो, कोई अपने व्यवहार में कितना भी बुरा हो, हमारे साथ कितना भी बुरा करे, लेकिन हमें उसके साथ उसी के जैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अपने मन के अनुसार, अपने कर्म के अनुसार ही अपना कर्म करना चाहिए। ओके बच्चों, तो ध्यानपूर्वक इसकी रीडिंग एक बार फिर करेंगे, आप समझेंगे अच्छे से। ओके, धन्यवाद।